Bollywood के दिग्गज एक्टर अमरीश पुरी ने अपने करियर में 450 से अधिक फिल्मों में काम किया है। रील लाइफ में अमरीश पुरी भले ही नेगेटिव किरदार निभाते हों, लेकिन असल जिंदगी में वह काफ़ी सरल और सादा व्यक्ति थे। हालांकि उनका स्वभाव काफ़ी गुस्सैल था। इसी कारण कई बार शूटिंग के दौरान कोएक्टर्स पर उनका गुस्सा फूट पड़ता था। अमरीश पुरी के गुस्से का शिकार एक्टर आमिर खान भी हो चुके हैं। दरअसल बात 1985 की है। अमरीश पुरी, जया प्रदा, सनी देओल और संजीव कुमार के साथ फिल्म जबरदस्त की शूटिंग कर रहे थे। इस फिल्म का निर्देशन आमिर खान के चाचा नासिर हुसैन कर रहे थे, तो वहीं आमिर फिल्म में असिस्टेंट डायरेक्टर का काम कर रहे थे। शूटिंग के दौरान आमिर खान का काम सीन की तारतम्यता का ध्यान रखना था। ऐसे में अमरीश पुरी एक सीन की शूटिंग कर रहे थे। इसी बीच आमिर ने अमरीश पुरी को टोक दिया था। दरअसल सीन की शूटिंग के दौरान आमिर खान ने देखा कि पिछले शॉट में अमरीश का हाथ जहां रखा था, अगले शॉट में वह उससे थोड़ा अलग था। इस वजह से आमिर ने अमरीश पुरी को बीच सीन में टोक दिया, लेकिन एक्टर शूटिंग इतने खोए हुए थे कि उन्होंने आमिर की बात सुनी नहीं, जिसके बाद आमिर ने अमरीश पुरी को दोबारा टोका। आमिर खान के बार-बार टोके जाने पर अमरीश पुरी बहुत नाराज हो गया था, जिसके बाद उन्होंने एक्टर को खूब फटकार लगाई। सेट पर हुई इस घटना से हर कोई सन्न रह गया था, क्योंकि अमरीश लगातार आमिर खान पर चिल्ला रहे थे। इसके बाद डायरेक्टर नासिर हुसैन ने पूरी बात को संभाला था। बाद में अमरीश को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने आमिर से माफी मांगी थी। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस घटना के बाद आमिर खान और अमरीश पुरी ने कभी भी साथ में काम नहीं किया था।